हाय गाइस मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए latest update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस sidharth ने दिया viral bhiyani को रिप्लाई। जी हाँ, क्या कहा उन्होंने बताती हूँ उस वीडियो में। लेकिन गाइस मेरे ये वीडियो बनाने का मकसद एक और है, मीडिया को एब्यूज करना बंद करो। जी हाँ, यही समझाना चाहती हूँ, प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। गाइस देखिए, मीडिया और सेलिब्रिटीज़ हमेशा टच में रहते हैं। मैं आपको बताती हूँ इसका रीज़न। देखिए गाइस, अभी कुछ दिन पहले viral bhiyani ने sidnaaz की एडिट पिक पोस्ट की थी कई सारी। सो गाइस, बहुत सारे फैंस उन्हें अब्यूज़ करने लगे कि मॉर्फिंग पिक्स सही नहीं है, मतलब तरह तरह की बातें कि एडिट पिक पोस्ट नहीं करनी चाहिए अगर उन्हें sidnaaz की पिक्स नहीं मिल रही हैं या sidharth और शहनाज नहीं चाहते हैं, तो इस तरह से ब्ला ब्ला काफ़ी सारी चीज़ें लिखी गई और अब्यूज़ भी किया गया। लेकिन उसके बाद हुआ क्या, उस पोस्ट पर आया किसका, अंशुल का रिप्लाई। देसी म्यूजिक फैक्ट्री के ऑनर हैं, प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने रिप्लाई किया। सो गाइस, क्या आप सोचते हैं कि viral bhiyani ने ऐसे ही पोस्ट कर दिया था वो? नहीं। देखिए, कुछ चीज़ें प्लान्ड होती हैं, कराई जाती हैं फैंस को बताने के लिए भी हाँ कोई न्यू प्रोजेक्ट आने वाला है। अब देखिए, viral bhiyani ने ये ट्वीट किया, उन्होंने लिखा, sidharth Shukla fans across were tensed as it was reported that he had some injuries. Turns out it was an ankle sprain and not during his gym workout. Get well soon champ. उन्होंने बताया कि sidharth के फैंस टेंस्ड हैं क्योंकि पता चला है कि sidharth को कुछ इंजरी हो गई है, लेकिन उन्होंने साथ में ये भी ऐड किया कि ये ड्यूरिंग जिम नहीं हुआ है, मतलब जिम में नहीं हुआ है, इसके अलावा लगी है। अब sidharth ने केवल इस ट्वीट का रिप्लाई किया, थैंक यू भाई। सो गाइज, कितने सारे ट्वीट्स आए थे, बहुत सारे मीडिया पोर्टल्स ने ट्वीट किया था कि sidharth को चोट लग गई है, वो भी जिम में। लेकिन जो सच था वो आपको किसने बताया, viral bhiyani ने, और sidharth ने इसीलिए रिप्लाई किया कि फैंस को भी पता चल सके सच कि भाई उन्हें जिम में चोट नहीं लगी है। हालांकि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि चोट कहाँ लगी है, लेकिन गाइस मैं बताना चाहती हूँ कि viral bhiyani को भी तो पता चला होगा ना, उन्होंने कंफर्म किया होगा किसी से, sidharth के किसी टीम मेंबर से या किसी करीबी से। सो गाइस देखिए, मीडिया हमेशा सेलिब्रिटीज़ के टच में रहता है, उनकी परमिशन के बिना कुछ पोस्ट नहीं करते हैं, इसलिए अपने अकॉर्डिंग चीज़ें आप जो चाहते हैं कि वही पोस्ट करें, उसी तरह से ट्वीट करें, उसी तरह से वीडियोस बनाएं, ऐसा नहीं हो सकता है। और प्लीज़ एब्यूजिव कमेंट करना बंद कर दीजिए, क्योंकि फिर ऐसा होता है ना कि मीडिया तवज्जो देना बंद कर देता है। वो क्यों इस तरह से ट्वीट करेंगे या पोस्ट करेंगे जिन पर एब्यूजिव कमेंट आएंगे, आप खुद सोचिए। सो गाइज, थोड़ा सा सेंसिबल बनिए, थोड़ा पॉजिटिवनेस कम कीजिए अपनी, और इस तरह से मत रिप्लाई किया कीजिए। Thank you guys, please channel subscribe कर लेना।